नमस्कार दोस्तों मैं हूं बिट्टू कुमार और मेरी चैनल टार्गोट शिटेट में आपका स्वागत हैं यहाँ पे देख लिजिए अब परसिचित प्रामविक जा सकती है आज उसी से रिलेटेड हम वीडियो आपको बताने वाले हैं आप देख लिजिए फिलाल बचे रहेंगे नाले के अंत्रिम आदेश से शादित वादी यानि कि जो पेटिशनर है वो बचे रहेंगे डेलेट उत्यूण शिश्कों को परिच्छा फल प्रकासन कितित से मिलेगा बेतन जी हां जब ओ डेलेट उत्यूण किये हैं तब उन्हीं के परिच्छा फल से उनका बेतन मिलेगा जिस दिन उनका डेट प्रकासन हुआ है तो चलिए इस ख़बर पे विशेश नजर देते हैं राज के सरकारी अस्कूलों के वैसे प्राम्विक शिश्कों को अप परिच्छित मानते हुए उनकी सेवा समाप की जाएगी यानि कि बहुत सारे सिच्छा बाग बहुत बार उनको मौका भी दिया है कोड़ सी मौका मिला है कि आप अप परिच्छित हैं तो परिच्छित प आई ओएस के ठारा महा के डिलेड पाठ करम के परिच्छा में फेल कर गया है हलाकि वे सिवा मुक्ती का यह आदेश उन वादिशिज को पर ततकाल प्रभावी नहीं होगा जो उच न्याले द्वारा पारित अंतरिम आदेश से अचादित हैं जो नहीं बने है उनके लिए ये बहुत बड़ी खबर बन सकती है दोस्तों क्यूंकि उनकी नौकरी जा सकती है इसे संबंधित निर्देश प्रात्मिक सिच्छा निर्देशक डॉक्टर रंजीत कुमार्शी द्वारा सभी जिलों के जिला सिच्छा पतादिकारियों एवं जिला कारकरम पतादिकारियों और स्थापना को दिये गये हैं देश में कहा गया है कि बच्चों का मुप्त एवं अनिवार्शिच्छा संसोधन अधेनियम 2017 की धारा तेश के तहत सभी अब पर्शिच्छिच्छों को 31 मार्च 2019 तक निर्धारित अहर्ता यथा सिच्छक पर्शिच्छन प्राप्त करना अनिवार्श था इस हेतु भारत सरकार के तत्वाधन में राष्टिय मुक्त बिद्याले संस्थान इन आई ओ एस द्वारा 18 मा का डिलेट पार्थ करम कंसंचालन किया गया ताकि अब पर्शिच्छिच्छों का सिवा कालीन पर्शिच्छन संपन हो सके प्रात्मिक सिच्छनी देशकनी 22 अक्टूबर 2020 को जारी निर्देश का उलेक करते हुए जिला सिच्छा पताधिकारियों एवं जिला कारिकरम पताधिकारियों अस्थापना से उसका अनुपालन करने को कहा है जिला सिच्छा पताधिकारियों एवं जिला कारिकरम पताधिकारियों अस्थापना से कहा गया है कि वैसे आप पताधिकारियों एवं जिला सिच्छा पताधिकारियों एवं जिला कारिकरम पताधिकारियों अस्थापना भुगतान किया जाना है जिला सिच्छा पताधिकारियों एवं जिला कारिकरम पताधिकारियों अस्थापना को दिये गया निर्देश में कहा गया है कि अपर्शिच्छ सिच्छक पर्शिच्छन चारिपूर्ण करने के उपरांत समान अथवा पूरत परिच्छा में यदि उतिन नहीं हुए है सीवा मुक्त करने की करवाई, सम्मंदित न्योजन, इकाई के अस्तर से किया जाना है, प्रात्मिक सिच्छा निदेशक द्वारा जिला सिच्छा पताधिकारियों एवं जिला काक्रम पताधिकारियों अस्थापना से कहा गया है कि बरतमान में प्राप जनकारी के अनुसार CWJC 247 डवन लाइन 2019 CWJC 16214 2019 एवं CWJC 2346 2019 में पतना उचन्याले द्वारा पारित अंतरियम आदेश से अचाधित वाधिगन पर या निर्देश ततकाल प्रोहवी नहीं होगा जिला से चपताधिकारियों एवं जिला कारिकरम पताधिकारियों अस्थापना से यह भी कहा गया है कि यदि इसके अतिरिक्त अन्यालिय मामलों में नियादेश की सुचना प्राप्त होती है तो इसकी सुचना अभिलम निदेसाले को दी जाए इसके साथ ही निर्देश के अनुपालन में की जाने वाले करवाई की रिपोर्ट भी मांगी गई है इस बीच बोजपूर के जिला सिच्छा पतादिकारी ने अब परशिचित प्रामिक शिच्छो के सुची परखंड सिच्छा पतादिकारी उससे मांगी है यह सारा अपडेट हमने अपने यूटूब चनल के मादम से आपको प्रुभाइड कराया दोस्तों और भी इसको से रिलेटेड अपडेट आते रहते हैं जो की बारी बारी से इसका वीडियो डाल के आपको इन फर्म देते रहते हैं तो और भी कोई खबर आएगा तो वो खब